स्वागत है दोस्तों, कैसे हैं? झमाझम ना? हाँ, बहुत बढ़िया। आज हम क्या करने वाले हैं मालिक, आज आप पढ़ाने वाले हैं कि प्रीमियम पर जब शेयर इश्यू होंगे तो उसकी अकाउंटिंग कैसे होगी। हाँ जी बिल्कुल, मैं आज आपको प्रीमियम पर शेयर जब इश्यू होंगे तो उसकी अकाउंटिंग क्या होगी ये डिस्कस करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले बड़ा सवाल ये कि कंपनी प्रीमियम पर शेयर इश्यू कर क्यों रही है। वैसे मैंने आपको एक हिंट दे दी थी एक बार, हाँ आज एक बार थोड़ा सा प्रॉपरली डिस्कशन कर लेते हैं कि मालिक प्रीमियम पे शेयर इश्यू क्यों किए जा रहे हैं। तो एक बहुत सिंपल सा रीजन, जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल में कंपनी दी, ये कंपनी है हमारी मान लो CB limited, commerce Baba limited, जैसे पब्लिक लिमिटेड कंपनी, ठीक है। अब ये जो कंपनी है इसकी जो बैलेंस शीट है उसमें शेयर कैपिटल है दस हजार हजार रुपए, हाँ दस हजार हजार रुपए यानी एक करोड़ रुपए। कितने शेयर हैं? एक हजार हजार शेयर यानी दस लाख शेयर, दस रुपए वाले अमाउंट आ गया एक करोड़। और इस कंपनी की अभी तक के जो कमाए गए रिजर्व्स एंड सरप्लस हैं वो है टू थाउजेंड थाउजेंड रुपीज यानी ट्वेंटी लैक्स। तो कंपनी की आज अगर मैं शेयर होल्डर्स की वेल्थ निकालूं तो it comes to twelve thousand thousand rupees, that comes to one crore twenty lakhs. अब जरा बताओ, अगर मैं थियोरेटिकली बात करूं, थियोरेटिकली देखो जितनी भी सॉफ्टवेयर बेस्ड कंपनीज होती हैं, IT based companies होती हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन होते हैं, इनकी नेट एसेट्स दिखती कम है और होती बहुत ज़्यादा है। जैसे इन्फोसिस है, अगर मैं उसकी आज असेट्स गिनने जाऊं तो शायद वो कंपनी पचास हज़ार करोड़ की भी ना हो, लेकिन अगर मैं उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन देखूं, उसकी इज्जत देखूं बाजार में, तो वो तीन लाख करोड़ से ज़्यादा बड़ी कंपनी है। तो इन लोगों की वर्थ इनकी असेट्स में नहीं, इनकी गुडविल में लाई करती है। तो मैं बोल रहा हूँ छड्डो अभी तो गुडविल, अभी तो सिंपल जो किताबों में उसकी बात कर लो, तो किताबों में कंपनी की नेटवर्थ, नेटवर्थ मतलब share holders fund is twelve thousand thousand rupees और नंबर ऑफ शेयर्स हैं एक हजार, हजार शेयर यानी दस लाख। अब मैं बार बार हजार हजार नहीं बोलूंगा, सिर्फ इतना बोलूंगा। तो बारह हजार डिवाइडेड बाय हजार कितना हुआ? तो मालिक एक शेयर की औकात निकल के आई बारह रुपए, ठीक है। अब Commercebaba क्या कर रहे हैं? एक्सपांशन कर रहे हैं। एक्सपांशन करके क्या कर रहे हैं? बोले सी ए, सी एस से अपना क्लैट और ये सब स्टार्ट कर रहे हैं। और इसके लिए चाहिए उनको थोड़ी सी पूंजी, ताकि और बेहतरीन लेवल पे, मास लेवल पे, जबरदस्त लेवल पे हम एक्सपांशन कर सकें। तो Commercebaba ने सोचा कि यार चलो पब्लिक इशू लेकर आते हैं। अब हम सब लोग Commercebaba के शेयर होल्डर हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, Commercebaba ने सोचा चलो इतने ही शेयर और इशू करते हैं, एक हजार हजार मतलब दस लाख शेयर और इशू करते हैं। हमने बोला ठीक है काय पे करेंगे? बोले पार पे ही करते हैं, फेस वैल्यू पे करेंगे। तो जब मैं फेस वैल्यू पे शेयर इशू करूंगा तो इतने ही शेयर और इशू होंगे, यानी कंपनी के नंबर ऑफ शेयर कितने हो जाएंगे? हजार प्लस हजार दो हजार, और शेयर की फेस वैल्यू कितनी है? दस रुपए। तो ये कितनी वर्थ हो जाएगी?
बीस हजार। अच्छा, शेयर आपने अगर पार पे इशू करे तो आपका ये जो रिजर्व सरप्लस था क्या ये चेंज होगा? तो आंसर है बिल्कुल नहीं, ये तो वही रहने वाला है सरकार, दो हजार। तो after this issue of share, after the issue of share हमारी टोटल नेटवर्थ कितनी हो गई? बाईस हजार। और अब अगर after the issue of share मैं नेटवर्थ निकालूं तो क्या आ रही है? बाईस हजार divided by number of share दो हजार, पर शेयर वर्थ कितनी आ गई? ग्यारह। तो मालिक अब सोचो आप, जो पुराने शेयर होल्डर थे जिनका इस इशू से पहले नेट वेल्थ बारह रुपए पर शेयर थी, आज उन पुराने शेयर होल्डर्स की वेल्थ गिर के एक रुपए गिर के ग्यारह रुपए रह गई। और जो अभी अभी नए नए पैदा हुए, नए नए शेयर होल्डर बने, उन्होंने भी हजार शेयर खरीदे और हजार शेयर खरीदने के लिए उन्होंने दिए कितने? सिर्फ दस। और जैसे ही उन्होंने शेयर खरीदे दस रुपए दे के उनकी वर्थ एक दिन में कितनी हो गई? ग्यारह। अब आज अगर वो शेयर बेचेंगे तो उनका शेयर कम से कम ग्यारह में बिकेगा, तो उनको तो बैठे ढाले फायदा हो गया। और जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं उनका नुकसान हो गया। कितना नुकसान हुआ? दस लाख शेयर से पुराने पर शेयर उनको अगर एक रुपये का नुकसान हुआ है तो that comes to ten lakhs rupees. तो बताओ कोई भी कंपनी के पुराने शेयर होल्डर क्या इतने सी हैं क्या कि उन्हें सामने सामने दिख रहा है कि अगर मैंने पार पे शेयर इशू करा तो मेरी जो वेल्थ है वो आफ्टर पब्लिक इशू कम हो जाएगी। तो वो क्या बोलेंगे कि नहीं बाबा ऐसा काम नहीं चलेगा, ऐसा काम बिल्कुल नहीं चलेगा, कम से कम इस पब्लिक इशू के बाद मेरी वेल्थ ना बढ़े तो चलेगा, लेकिन घटना नहीं चाहिए। तो वो कब ऐसा होगा? तो सर सिंपल है, जब कंपनी अपना शेयर इस प्राइस पे इशू करेगी। तो मालिक अब शेयर कैपिटल तो ये हो गई, और रिजर्व सरप्लस में अब आपके पास अगर आपने प्रीमियम पे शेयर इशू करा तो आपके रिजर्व सरप्लस में एक खाता और जोड़ा और उसका नाम था सिक्योरिटी प्रीमियम रिसिप्ट, जो यहां नहीं था। लेकिन अगर हजार शेयर पर दो रुपए से आपने प्रीमियम मंगाया तो वो कितना हो जाएगा? दो हजार। और कंपनी की वर्थ, शेयर होल्डर्स की वर्थ बढ़ के कितनी हो जाएगी? चौबीस हजार। अब अगर मैं चौबीस हजार में डिवाइड करता हूं टू थाउजेंड शेयर्स तो net wealth after public issue कितनी आई? बारह। तो इसका इंपैक्ट क्या हुआ कि जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स थे उनकी इशू से पहले और इशू के बाद नेट वेल्थ सेम है, और जो नया शेयर होल्डर आया उसको हमने बोला कि देख भाई तू जैसे ही आएगा तो तुझे हमारे इस रिजर्व में पार्टिसिपेट करने मिलेगा, तो अगर तू इस रिजर्व में पार्टिसिपेट करना चाहता है तो हमें उसके लिए तुझे प्रीमियम पे करना पड़ेगा। So when he bring this amount for premium, तो अब ये जो नए लोग हैं वो इसमें क्लेम करेंगे और जो पुराने हैं वो इस प्रीमियम में क्लेम करेंगे, तो दोनों एक दूसरे द्वारा कमाए गए और लाए गए रिजर्व में हिस्सेदारी करेंगे। और इसका इंपैक्ट ये होगा कि किसी भी शेयर होल्डर्स की वेल्थ पब्लिक इशू के बाद कम नहीं होगी। जो पुराने हैं वो भी संतुष्ट और जो नए हैं उनको भी बराबरी का दर्जा मिला। ऐसा नहीं हुआ कि पहले ही दिन आके उनको एक रुपये पर शेयर का फायदा हो गया।
तो पब्लिक इशू में जब भी हम एग्जिस्टिंग कंपनी की बात करते हैं तो existing company, existing company generally अपने शेयर प्रीमियम पर इशू करती हैं ताकि उनके जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं उनके राइट कम ना पड़े। क्योंकि अगर मैं पार पे शेयर इशू कर देता तो मैंने आपको परिस्थिति बताई कि एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर जिनका एक शेयर बारह रुपए की वर्थ रखता था वो गिर के ग्यारह पर रह जाएगा, और वो कोई भी नहीं चाहेगा कि पब्लिक इशू के कारण, यानी नई बहू का आने के चक्कर में पुरानी जेठानियों की संपत्तियों पे डाका डल जाए, ऐसा थोड़ी होगा। तो वो क्या बोलेंगे, भैया तुझे भी दहेज लेके आना पड़ेगा थोड़ा बहुत ताकि हम सब बराबरी पे आ सके। यस, तो प्रीमियम पर शेयर इश्यू हो रहा है। अब सरकार premium is a reserve, capital nature का रिजर्व है, क्योंकि शेयर इश्यू करने में, कैपिटल रेस करने में आपको ये कमाई हुई है। इसके बदले में आपने कोई हाथ पैर नहीं चलाए, इसके बदले में आपने कोई मेहनत नहीं करी है, बल्कि ये पूंजी बढ़ाने के दौरान आपको मिला है। तो इस प्रीमियम को हम कैपिटल रिजर्व कैटेगरी में शामिल करते हैं, यानी इसको हम हर कहीं यूज नहीं कर पाएंगे, बड़ी लिमिटेड जगह ही इसका यूज हो पाएगा। तो अब जब प्रीमियम आया और कैपिटल आई तो इसकी अकाउंटिंग कैसे होगी? तो मालिक देखो, हमारे पास जो कल वाला क्वेश्चन था, जो पिछली वीडियो वाला क्वेश्चन था, वो बिल्कुल हमने वही क्वेश्चन ले लिया कि सरकार शेयर की फेस वैल्यू दस रुपए है और उसकी ब्रेकअप क्या है कि एप्लीकेशन में तीन, अलॉटमेंट में तीन, फर्स्ट कॉल में दो और सेकंड कॉल में दो। अब मैं क्या कर रहा हूं, इसी में प्रीमियम ऐड कर रहा हूं। तो अगर क्वेश्चन कुछ ना बोले, अगर क्वेश्चन कुछ ना बोले तो आपको हमेशा मानना है कि प्रीमियम अलॉटमेंट कॉल में ही रहेगा, यानी company will ask premium during its allotment call. तो अब अलॉटमेंट कॉल कितने की हो गई? अलॉटमेंट कॉल में तीन रुपए तो कैपिटल के थे ही थे, प्लस दो रुपए से आपने प्रीमियम और जोड़ दिया इसमें, तो अब आपकी अलॉटमेंट कॉल हो गई पांच की। बाकी सारी call as it is, application वही तीन, फर्स्ट कॉल और सेकंड कॉल वही दो दो रुपए के हिसाब से, लेकिन अलॉटमेंट कॉल अब तीन प्लस दो पांच की हो गई, यानी अब आपके शेयर की इश्यू प्राइस बारह रुपए है। यानी अब आपका शेयर होल्डर आपको प्रति शेयर दस रुपए नहीं देगा, बल्कि दस प्लस दो और दो का लिए दे रहा है ताकि पुराने शेयर होल्डर को कंपनसेट किया जा सके, सो that पुराने शेयर होल्डर जब ये लोग आए तो इनको गुस्से से ना देखें, नहीं तो जैसे ही आएंगे तो ये पुराने शेयर होल्डर ऐसे गुस्से से करेंगे। अब ये सोच रहे हैं यार ये मुझे गुस्से से क्यों देख रहे हैं, मैंने क्या कर दिया ऐसा? तो हम बताएंगे बापड़ों तुमने बहुत खतरनाक काम कर दिया, तुम्हारे ना चाहते हुए वो काम हो गया, क्योंकि अगर तुम्हें पार पे इशू किया गया तो तुमने इनके हिस्से के एक रुपए खा लिए और तुम्हें पता ही नहीं पड़ा। तो इसीलिए हम ये सब तामझाम करेंगे। अब अकाउंटिंग एंट्री कैसे होगी हम उसकी बात कर लेते हैं। तो मालिक देखो, एप्लीकेशन में क्या प्रीमियम अमाउंट शामिल है? आंसर आया नहीं, तो फिर एप्लीकेशन की एंट्री वही होगी जो अभी तक थी, यानी एप्लीकेशन रिसीव्ड और शेयर अलॉटेड, यानी पहली एंट्री और दूसरी एंट्री वही होगी, bank account debit to equity share application account credit और equity share application account debit to share capital account credit, ये दो एंट्री सेम है। अब जो अगला सेट आता है एंट्रीज का वो कौन सा है? चार सेट होते हैं। पहला एप्लीकेशन मिली, शेयर अलॉट करे। दूसरा अलॉटमेंट कॉल मंगाई और पैसा आया। तीसरा फर्स्ट कॉल मंगाई और पैसा आया। चौथा लास्ट कॉल मंगाई और पैसा आया। तो जो पहला सेट है, तीसरा सेट है और चौथा सेट है, वो तो वहीं पे ही एसेट रहेगा। बस जो चेंज आएगा वो कहां पे आएगा? सिर्फ सेट नंबर टू में, जहां पे आप अलॉटमेंट कॉल में अब सिर्फ कैपिटल ही नहीं प्रीमियम का पैसा भी मंगा रहे हैं। तो अब आपकी एंट्री क्या होगी? पैसे कितने मंगाए मालिक? पांच रुपए पर शेयर। और इसका ब्रेकअप क्या है? सर ब्रेकअप की बात मत किया करो ना, अभी टाइम है, अभी टाइम है। और वैसे भी हो गया एक आध तो हमारी पढ़ाई के चक्कर में इतनी पढ़ाई करी हमने सीए की, इतनी पढ़ाई करी कि बाकी सब चीज़ें कर ही नहीं पाए। कोई बात नहीं, जीवन में अभी बहुत सारे मौके आएंगे और तुम कौन से अभी ज़्यादा बूढ़े हो गए और दिन ब दिन जवानी होते जाओगे, टेंशन मत लो, जीवन में बहुत अवसर आएंगे। और सीए बन जाओगे तो जवान भी रहोगे और पैसा भी रहेगा खूब सारा, और फिर नाम के आगे लिखा होगा सीए बॉस, ऐसा ऐसे चौड़े हो जाएंगे अपन बॉस। चलो तो अलॉटमेंट कॉल का पैसा क्या एंट्री होगी? सरकार कॉल मंगा रहा है, पहले पैसा नहीं आएगा, पहले कॉल करेंगे तब पैसा आएगा, क्योंकि हमने उनको क्या बोला था कि भाई हमने आपको शेयर अलॉट कर दिए, अब जब हमें पैसों की दरकार होगी तब हम आपको कॉल करेंगे। तो कॉल करो, कॉल करो, आलू ले लो, चलो कॉल करी तो एंट्री हुई share, share allotment call account debit, कितना? पांच रुपए पर शेयर इंटू दस लाख शेयर, यानी ये कितने हो गए मालिक? पचास लाख। अब इस पचास लाख का ब्रेकअप क्या है? सिंपल, पचास लाख में तीन रुपए प्रति शेयर यानी दस लाख शेयर इंटू तीन, तीस लाख रुपए आपने कैपिटल के लिए कॉल किए हैं, तो to equity share capital account credit तीस लाख, और दो रुपए पर शेयर आपने प्रीमियम के कॉल करे। प्रीमियम क्या है? सरकार एक रिजर्व है जो कि सेक्शन 52 के अंतर्गत यूज किया जाता है, तो SPR will be shown in separate heading और capital will be shown in separate heading. जो कैपिटल आई वो अब कभी वापस नहीं होगी, कब तक? जब तक कंपनी बंद ना हो जाए या एक्सेप्शनल केस में बायबैक ना हो जाए। जबकि एसपीआर आप अपनी सुविधा अनुसार, अरे स्वाद अनुसार यूज कर सकते हैं। हाँ, सेक्शन 52 याद रखना पड़ेगा बस। तो to security premium reserve account credit, और आपने एसपीआर में रिजर्व में बीस लाख रुपए ट्रांसफर कर दिए। अब मालिक जब पैसा आएगा, पैसा आएगा तो एंट्री क्या होगी? सर सिंपल है ना, पैसा आया, पैसा आया गांधी जी अकाउंट डेबिट, तो एंट्री करी आपने बैंक अकाउंट डेबिट टू, काय के बदले में पैसा आया? एसपीआर के बदले में पैसा आया, कैपिटल के बदले में पैसा आया या कॉल के बदले में पैसा आया? मालिक कॉल के अंदर ही दोनों चीजें छुपी थी, तो हमने कॉल मंगाई और उसके रिवर्ट में ये पैसा आया, तो to share allotment call account credit. अगर पूरे पैसे आ गए तो आप करोगे पचास लाख डेबिट और पचास लाख क्रेडिट। अगर पूरे पैसे नहीं आए तो मान लो वही पचास हजार शेयर के होल्डर ने पैसे नहीं भेजे, तो फिर पचास हजार शेयर के होल्डर ने पांच रुपए के हिसाब से ढाई लाख रुपए नहीं भेजे, आपके पास आने थे पचास लाख रुपए लेकिन ढाई लाख रुपए नहीं आए, तो अब आप क्या बोलोगे, forty seven point five lakhs आ गए। तो बैंक अकाउंट डेबिट 47.5 लाख। और, और, और जो पैसे नहीं आए उसको ऐसे छोड़ दें या उसका नाम रखें? हाँ, डिस्कस किया था कल, हमें तो बिल्कुल आगे बढ़ के नाम रखना है, और नाम क्या है, कॉल्स इन अरियर। तो calls in arrear account debit क्या है, एसेट है, क्योंकि इसके बदले में कल पैसा मिलने वाला है, और जब भी एसेट्स बढ़ेगी, जब भी एसेट्स बढ़ेगी we will debit. तो एंट्री क्या हो जाएगी, bank account debit 47.5 lakhs, calls in arrear account debit 2.5 lakh, to काय के बदले में, to share allotment call account credit. अच्छा, इसी दौरान अगर वो 10,000 शेयर का होल्डर आपको एडवांस कॉल दे देता तो फिर पैसे जो 50 लाख आने थे वो तो आए आए, प्लस ऊपर से उन 10,000 शेयर्स पर 4 रुपए से 40,000 रुपए और आ गए। तो फिर उस केस में आपके पास जो पैसा आएगा वो आएगा 50 लाख जो मंगाए थे प्लस जो एक्स्ट्रा आ गए एडवांस में, that is 40,000। तो एंट्री हो जाएगी बैंक अकाउंट डेबिट 50 लाख 40,000 to share allotment call account credit to calls in advance account credit. हाँ जी, चलो तो अब आगे बढ़ते हैं। तो मालिक अगर हमारे क्वेश्चन में कुछ ना बोला जाए कि प्रीमियम का पैसा कहां पर है, तो हमेशा ध्यान रखना, हमेशा मानना कि भैया अलॉटमेंट कॉल है जिसके अंदर ये प्रीमियम इंक्लूडेड है, if the question is silent. और अगर क्वेश्चन की इच्छा है कि आपके मजे ही लेना है तो ले भैया 2 रुपए का प्रीमियम है ना, एप्लीकेशन में भी 1/4, अलॉटमेंट भी 1/4, फर्स्ट कॉल में भी 1/4 और लास्ट कॉल में भी 1/4, तो फिर अठन्नी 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 चार अठन्नी, application allotment first call second call सब में ऐड हो जाएगी। लेकिन साहब क्वेश्चन आपके कॉन्सेप्ट जानना चाहता है, आपके मजे थोड़ी लेना चाहता है, वो कुछ आने थोड़ी बैठा है आपको। तो जनरली शेयर अलॉटमेंट कॉल में ही प्रीमियम का पैसा होगा, और अगर ऐसा नहीं है तो क्वेश्चन को बिल्कुल बताने दो, क्वेश्चन बताएगा आपको कि एप्लीकेशन में है कि फर्स्ट कॉल में है या लास्ट कॉल में है। ठीक है मालिक, तो अब पहला सेट क्या हो गया एप्लीकेशन का, सेम एंट्री सेम एंट्री। हाँ, अगर एप्लीकेशन के अंदर प्रीमियम है तो, तो सर फिर उस केस में एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट होगा और टू कैपिटल टू एसपीआर होगा। अगर फर्स्ट कॉल के अंदर प्रीमियम है तो आपकी एंट्री होगी share first call account debit to equity share capital to security premium. अगर सेकंड कॉल के अंदर है तो ये एंट्री सेकंड कॉल में हो जाएगी, share second call account debit to equity share capital to security premium account credit. यानी उसमें कोई दम नहीं है, प्रीमियम कहीं पे भी शामिल हो, ट्रीटमेंट तो वही होगा। और बैलेंस शीट में ध्यान रखना, कैपिटल अलग रखी जाएगी और प्रीमियम अलग रखा जाएगा, क्योंकि प्रीमियम स्वाद अनुसार आप कभी भी यूज कर पाएंगे, लेकिन कैपिटल कंपनी अपने पूरे जीवन काल में यूज नहीं कर सकती, सिर्फ बायबैक के केस के अलावा। तो इसलिए जब वो 12 रुपए आए तो आपको बिल्कुल उनका सेग्रीगेशन करना होगा कि ये 10 रुपए कैपिटल के टुवर्ड्स है और ये 2 रुपए, यस 2 रुपए हमारे प्रीमियम के लिए है। चलो मालिक, अब हम जरा क्वेश्चंस देखते हैं, ठीक है। शायद कभी मैं कह सकूं ना तुमको, बिना कहे समझ लो तुम शायद। समझ लिया मालिक, आप यही बोल रहे हो ना कि सरकार थ्योरी हो गई, प्रैक्टिकल पे अप्लाई करके बताओ तब तो कुछ समझ में आएगा। तो लो साहब, आपकी बात सुन ली, बिना बोले समझ ली कि मालिक आपको यही डेटा प्रैक्टिकल के साथ लेना है। तो लो मालिक, आपके स्क्रीन के सामने ये रहा प्रैक्टिकल क्वेश्चन। क्या है question? Piyush limited is a company with an authorised share capital of rupees two crore. ओहो, बड़ी कंपनी है, कंपनी का ऑथराइज कैपिटल दो करोड़ है। In equity share of ten each, of which fifteen lakh shares had been issued and fully paid on thirtieth June seventeen. तीस जून को कंपनी ऑलरेडी कितने पंद्रह लाख शेयर इश्यू करके बैठी है और वो सारे शेयर फुली पेड अप हैं, यानी डेढ़ करोड़ रुपए तो उसकी जेब में ऑलरेडी पहले से ही अंदर हैं। अब वो क्या चाहते हैं हमसे? और पैसा, लालच है ना। तो लालच क्या बोलता है? The company propose to make a further issue of one lakh thirty thousand shares of ten each at a price of rupees twelve each. दस का शेयर बारह में इश्यू हो रहा है, मतलब दो रुपए का हम प्रीमियम चार्ज कर रहे हैं। और देखिए सरकार, the arrangement for payment being rupees two per share payable on application to be received by first of July seventeen. एक जुलाई तक एप्लीकेशन के पैसे आ जाएं, यानी अब हम पब्लिक को चिल्ला चिल्ला के बुलाएंगे कि भैया मेरे शेयर ले लो, मेरे शेयर ले लो, मेरे शेयर ले लो, इनविटेशन देंगे थ्रू द प्रोस्पेक्टस, और लोगों को एक जुलाई तक उसके बदले में रिस्पॉन्ड करना है, और रिस्पॉन्ड के नाम पे सिर्फ दो रुपए देने हैं, सिर्फ दो रुपए प्रति शेयर, जितने खरीदना है मल्टीप्लाइड बाय दो दे दो, बस अपना काम हो गया। ओके, अब आगे allotment to be made on tenth of July. जब आप एक जुलाई को हमें पैसे दे दोगे तो हम दस दिन के अंदर ये तय कर लेंगे कि आपको शेयर देना है या नहीं, और अगर देना है तो हम दस जुलाई को आपको अलॉट कर देंगे शेयर। लेकिन जैसे ही शेयर अलॉट करेंगे तो हम आपसे मांगेंगे पांच रुपए और अलॉटमेंट कॉल के, और इसमें शामिल है प्रीमियम। तो मालिक इस पांच रुपए का ब्रेकअप क्या है? तीन रुपए इसमें कैपिटल के हैं जो जाएंगे शेयर कैपिटल में, और दो रुपए क्या है प्रीमियम जो जाएंगे सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व में। ओके, और लास्ट और फाइनल कॉल बैलेंस अमाउंट की। अच्छा, what is the IP? IP मतलब इश्यू प्राइस बारह, इसमें एप्लीकेशन में हमने मंगा ली दो, अब बचे दस, तो बारह में मालिक दो रुपए हो गए एप्लीकेशन के, अब बचे दस, तो दस में से पांच आपने मंगा लिए अलॉटमेंट पर, तो हो गए सात, तो बचे हुए पांच रुपए आप मंगाएंगे फर्स्ट एंड फाइनल कॉल में। ठीक है, ये ब्रेकअप हो गया। अच्छा, अब ये जो पांच रुपए अलॉटमेंट कॉल के हैं, इसमें भी तीन रुपए कैपिटल के हैं और दो रुपए एसपीआर के। ठीक है मालिक, डन। आगे बोलो, application were received for Four lakh twenty thousand share मंगाए थे एक तीस, एप्लीकेशन आई कितनी? हाँ हाँ चार लाख बीस हजार, यानी करीबन तीन गुने से भी ज्यादा। एक तीस का तीन गुना होता है तीन नब्बे, यानी चार लाख बीस हजार, थ्री टाइम से ज्यादा सब्सक्रिप्शन आया है। मतलब कंपनी का शेयर एकदम जबरदस्त माहौल खींच रहा है बॉस, एकदम झमाझम। हाँ सर ओके। तो अब ये जो इतनी सारी एप्लीकेशन है इसका करना क्या है? सारे लोगों को शेयर तो दे नहीं सकते, क्योंकि हम तो पहले ही बोल के आए आरओसी से कि हम एक लाख तीस हजार से ज्यादा अलॉट नहीं कर सकते। अब भले कितनी भी एप्लीकेशन आ गई, तो या तो उनका प्रोराटा अलॉटमेंट होगा या उनके मुंह पे पैसे मार के उनको भगा दिया जाएगा। तो यहां पे क्या हो रहा है, एप्लीकेशन। तो अब यहां पे क्या हो रहा है, applicants for twenty thousand shares received allotment in full. चलो मैं इसको क्लास बना देता हूं, ये क्लास ए है, ठीक है। Applicants for one lakh shares received on allotment one share for every two share held. Applicants for one lakh shares received an allotment of one share for every two applied for. दो के बदले में एक, दो का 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 एक, कितने थे? एक लाख की एप्लीकेशन। तो इनको अलॉटमेंट कितना? एक लाख का आधा यानी पचास हजार। इसको हम बोल देते हैं क्लास बी। तो इनको हम बोलेंगे क्लास बी। चलो, applicants for three lakh shares received an allotment of one share for every five shares applied for. पांच के बदले में एक, मतलब आपने तीन लाख के बदले में कितने देना है, तो तीन लाख इंटू वन बाय फाइव यानी साठ हजार। तो हिसाब क्या आ रहा है देखो जरा, बीस हजार ये अलॉट हो गए, इनको मिल गए पचास, बीस और पचास सत्तर, और सत्तर और साठ, यस इकतीस। यानी हमने किसी को निराश नहीं करा, सबको कुछ ना कुछ दिया, कुछ को पूरे शेयर दे दिए, कुछ को दो के बदले में एक दे दिया और कुछ को पांच के बदले में एक दिया। अब जिनको पांच के बदले में एक दिया ना, उनका बहुत घना पैसा हमारे पास इकट्ठा हो जाएगा। अब उसका करोगे क्या? बताया था ना सरकार पिछले लेक्चर में, या तो रिफंड कर दो, काय को कर दो, अगली दस दिन बाद हम इनसे और अलॉटमेंट को पैसा मंगाने वाले हैं ना, तो ये कौन समझदारी हुई कि पहले पैसा वापस कर दो और दो दिन बाद बोलो भैया भैया प्लीज फिर से पैसे दो ना। बोलेंगे तुम घने, क्या बोलोगे, तुम घने कौन हो? हाँ समझ गए कि पैसे वापस ही क्यों करे जब दस दिन बाद मंगाने थे तो। तो जो मंगाने थे वो एडजस्ट कर लो और उसके बाद जो बचे वो वापस करो, ये समझदारी है। बिल्कुल हम भी यही समझदारी दिखाएंगे। अच्छा, अलॉटमेंट कॉल के बाद का जो पैसा है अगर वो सरप्लस में पड़ा है तो उसको आप तभी रखोगे जब आप बारह परसेंट ब्याज चुकाने के लिए तैयार हो, एडवांस कॉल। क्योंकि अलॉटमेंट तक का पैसा ठीक है तुरंत ही हो रहा है, लेकिन उसके बाद का पैसा तो एक साल के अंदर ही होना है, और आप अगर वो अभी भी रख के बैठे हो, कुंडली मार के बैठ गए उसके ऊपर, तो फिर ब्याज चुकाना पड़ेगा। हाँ चलो अब आगे, the money due The money due on allotment was retained by the company. Allotment तक का पैसा कंपनी ने अपने पास रिटेन कर लिया, यानी उसके ऊपर अगर सरप्लस आया है तो वो रिफंड कर दिया, वापस कर दिया। Okay, the excess being return to the applicants, मतलब आपने अलॉटमेंट कॉल तक का पैसा अपने पास रख लिया और उसके ऊपर का पैसा वापस कर दिया, यानी आप 12% ब्याज चुकाने की इच्छा नहीं रखते। और समझदारी भी इसी में है, क्या पागलपंती है, 12% ब्याज वो शेयर होल्डर को बांटेंगे। हट हुट हुर, हाँ चलो। The money due on final call was received on the due date. You are required to record this transaction including cash transaction in the general of Piyush Limited. अब इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। हमने तीन क्लास बना ली थी, हाँ सरकार, पहली क्लास ए, दूसरी क्लास बी और तीसरी क्लास है सी। क्लास ए में एप्लीकेशन आई थी 20,000 की, क्लास बी में एप्लीकेशन आई थी 1 लाख की, और क्लास सी में एप्लीकेशन आई थी आपके पास सरकार 3 लाख की। और आपने अलॉटमेंट कैसे किया था? क्लास ए वालों को 100% अलॉटमेंट, यानी जितना मांगा उतना ही दिया। ओके, तो इनको 20 के बदले में 20 मिल गए। दूसरी क्लास के जो शेयर एप्लीकेंट्स थे उनको 2 के बदले में 1 मिला था, तो 1 लाख के बदले में 50,000 दे दिए। ओके, और जो तीसरी क्लास थी सबसे मरी क्लास, इनकी बेचारी 12 बज गई, 5 के बदले में 1 मिला, तो 3 लाख के बदले में कितने मिले? तो अब मालिक ये तो हो गई नंबर्स की बात, ये नंबर्स की बात हो गई। अब यहां से हम बात करेंगे अमाउंट की, क्योंकि अकाउंटिंग एंट्री तो सरकार अमाउंट में ही होगी। चलो आराम से, एप्लीकेशन पे 2 रुपए मंगाए थे, तो 20,000 शेयर पर 2 रुपए से कितने रुपए आए मालिक? 40। 1 लाख में कितने आए मालिक? 2 लाख। और 3 लाख में कितने आए मालिक? 6 लाख। ठीक है, अब अलॉट की बात करें, 20,000 शेयर अलॉट कर दी क्लास ए को, और एप्लीकेशन पे 2 रुपए तो बन ही रहे थे ना अपने। ओके, तो 20,000 इंटू 2, 40 दिए और 40 के 40 पूरे कैपिटल में चले गए। लेकिन क्लास बी ने दिए कितने थे? 2 लाख, लेकिन उनके लिए जो शेयर अलॉट हुए वो थे सिर्फ 50,000। तो 50,000 पर 2 रुपए से जो मैक्सिमम अमाउंट कैपिटल में गया वो 1 लाख था। इसका मतलब इनका 1 लाख हमारे पास सरप्लस पड़ा है। ओके, क्लास सी की बात करें तो इनके साथ तो और भयंकर बुरा हुआ था, क्योंकि इनको सिर्फ 60,000 शेयर ही अलॉट हुए और 60,000 शेयर पर 2 रुपए से सिर्फ 1,20,000 रुपए ही अभी ड्यू बनते हैं, जबकि वो देखे कितना बैठे हैं? 6 लाख। तो 6 लाख में से एक बीस माइनस करे तो 4,80,000 इनका सरप्लस हमारे पास पड़ा है। अब हमने तय किया है जो सरप्लस आया है उसमें भैया हम सिर्फ अलॉटमेंट कॉल तक का पैसा रखेंगे और बाकी रिफंड कर देंगे।
लेकिन पैसा रखेंगे कौन सा, जो सरप्लस आया है वो ना। तो मालिक अलॉटमेंट कॉल है कितने की? पांच रुपए पर शेयर। कितने की अलॉटमेंट कॉल है मालिक? पांच रुपए पर शेयर। अच्छा बताओ, क्लास ए का कोई सरप्लस था? नहीं, तो उनका एडजस्टमेंट भी नहीं होगा। अच्छा क्लास बी का सरप्लस कितना पड़ा है? एक लाख, ठीक है। इनको शेयर कितने दिए हैं? पचास हजार। प्रति शेयर अलॉटमेंट कॉल बन रही है पांच रुपए की, तो पचास हजार शेयर्स पर पांच रुपए से ढाई लाख रुपए की रिक्वायरमेंट है, जबकि इनका सरप्लस सिर्फ एक लाख है। तो आप मैक्सिमम कितना एडजस्ट कर सकते हो? सर जितना अवेलेबल है वो पूरा एडजस्ट कर लेते हैं। तो मालिक यहां पर आप अधिकतम सिर्फ एक लाख का ही एडजस्टमेंट कर सकते हैं और बाकी डेढ़ लाख इनको भी कैश में लाने पड़ेंगे, क्योंकि इनका अलॉटमेंट कॉल ड्यू हुआ था पचास हजार इंटू पांच ढाई लाख, इनका पड़ा था एक्स्ट्रा एक लाख, हमने बोला एक लाख एडजस्ट, तो बचे हुए डेढ़ लाख तो लाओ। तो ये क्लास ए पूरे पैसे लाएगी, यानी बीस हजार इंटू पांच, जबकि क्लास बी के शेयर होल्डर सिर्फ डेढ़ लाख लाएंगे। क्यों? क्योंकि उनका एक लाख ऑलरेडी पड़ा हुआ है। अब आ जाओ क्लास सी पर। क्लास सी को अलॉट हुए हैं साठ हजार। याद रखना allotment call, first call, second call, ये जब भी निकालोगे हमेशा नंबर ऑफ शेयर अलॉटेड पे निकालोगे। चलो अलॉटेड शेयर है साठ हजार, प्रति शेयर अलॉटमेंट कॉल है पांच रुपए, तो साठ हजार इंटू पांच होते हैं तीन लाख, जबकि इनका एक्स्ट्रा कितना पड़ा है? चार लाख अस्सी हजार। तो आप क्या करोगे मालिक, आप एक काम करो, इनके चार लाख अस्सी हजार में से तीन लाख एडजस्ट कर लो। और क्या तय हुआ कि बाकी पैसा नहीं रखेंगे, बाकी रिफंड करेंगे। तो चार अस्सी में से तीन लाख एडजस्ट हो गए, स्टिल एक लाख अस्सी हजार का सरप्लस है और ये कर दिया जाएगा रिफंड। तो मालिक ये आपकी पूरी एंट्रीज का, तो मालिक ये आपकी पूरी एंट्रीज का स्ट्रक्चर तैयार हो गया। जरा देखो अमाउंट, सबसे पहले ये वाला कॉलम, तो छह चार दस और तो सबसे पहले ये वाला कॉलम, और इस कॉलम का टोटल कितना है? छह लाख दो आठ लाख चालीस हजार। तो पहली एंट्री जो आएगी कैश रिसीव, वो आएगी आठ लाख चालीस हजार से। ओके, इसके अगेंस्ट आप जो अमाउंट अलॉट करोगे वो तो करोगे एक लाख तीस हजार इंटू दो, यानी दो लाख साठ हजार। तो अब दो लाख साठ हजार आठ लाख चालीस हजार में से एडजस्ट करे तो सरप्लस तो बहुत घना बचा है, कितना? पांच लाख। और इस पांच अस्सी में से आप चार लाख एडजस्ट करने वाले हो अलॉटमेंट कॉल में, और फाइनली एक अस्सी आप करने वाले हो रिफंड। ओके सरकार, तो हमारी सारी एंट्रीज की प्लानिंग तैयार हो चुकी है। अब मुझे सिर्फ इन डिटेल्स को देखते हुए अकाउंटिंग करनी है, सिर्फ इस डिटेल को देखते हुए अकाउंटिंग करनी है। तो चलो अकाउंटिंग करते हैं, लेकिन बहुत अच्छी हैंडराइटिंग में नहीं करूंगा, जो मेरी एकदम देसी हैंडराइटिंग उससे करूंगा, ठीक है। चलो देखो, पहली एंट्री, पैसा आया, पैसा आया तो आपने बोला बैंक बैंक बैंक, ठीक ठीक ठीक, बैंक बैंक कितना? आठ लाख चालीस हजार। टू काय के बदले में आया? To equity share application account credit, being application money received at the rate rupees two per share on four lakh twenty thousand application. ठीक है, लेकिन क्या आप इतने अलॉटमेंट कर सकते हैं? नहीं मालिक, हम इसमें से सिर्फ दो साठ का अलॉटमेंट करेंगे, चार लाख का रख लेंगे अलॉटमेंट के लिए और एक अस्सी कर देंगे वापस। क्या ये चार लाख और एक अस्सी का मतलब पांच अस्सी हो गया? हाँ, तो हमें इसकी एंट्री नहीं करना, ये ब्रेकअप देना है। तो अब शेयर अलॉट करने जा रहे हैं, तो शेयर अलॉट करेंगे तो एंट्री होगी equity share application account debit, कितना मालिक? पूरा आठ लाख चालीस हजार। टू, सबसे पहले एक लाख तीस हजार शेयर अलॉट कर दो और दो रुपए पर शेयर से अमाउंट कैपिटल में ले जाओ, तो to equity share capital account credit amount दो साठ। फिर इसमें से आपने चार लाख रुपए एडजस्ट कर लिए अलॉटमेंट कॉल के, तो टू शेयर अलॉटमेंट कॉल, बिल्कुल ये लिखना है, अकाउंट क्रेडिट चार लाख और बाकी पैसा आपने कर दिया वापस, तो टू बैंक अकाउंट क्रेडिट एक लाख अस्सी हजार। यस मालिक, तो यहां पे नरेशन क्या जाएगी? Being allotment of one thirty thousand, एक लाख तीस हजार shares and surplus money adjusted against allotment call and rupees one eighty thousand refunded. और ये हो गया मालिक आपका सबसे इंपॉर्टेंट काम, क्योंकि आपके इस क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट काम था ये टेबल डिजाइन करना। एक बार ये टेबल बन गई तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर तो आप बिंदास वो सड़ी सड़ाई एंट्रीज हैं जो 12th में भी आप कर रहे थे। तो मालिक सड़ी सड़ाई एंट्री वही है, कुछ नई थोड़ी आ गई। CA FOUNDATION आ गया तो क्या उल्टी एंट्री होने लगेंगी? एंट्री तो वही होना है, बस केवल कैलकुलेशन वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। चलो अब जल्दी से अलॉटमेंट कॉल की एंट्री करते हैं। तो मालिक अलॉटमेंट कॉल की एंट्री में क्या होगा? सर वही जो आपने बताई थी, शेयर। चलो मालिक अब अलॉटमेंट कॉल मंगाते हैं और इसकी एंट्री कैसी होगी? इसकी एंट्री वैसी ही होगी, चाहे एडवांस पड़ा हो चाहे ना पड़ा हो। कॉल मंगाने की एंट्री हर बार वही होगी, number of share allotted multiplied by call amount. तो यहाँ पे शेयर अलॉटेड कितने हैं? यस, एक लाख तीस हजार, और कॉल अमाउंट कितना है? पांच रुपए पर शेयर। तो एक लाख तीस हजार इंटू पांच, छह लाख पचास हजार से आप कॉल मंगाओगे। तो entry share allotment call account debit amount छह लाख पचास हजार, एक लाख तीस हजार शेयर इंटू पांच रुपए पर शेयर। अच्छा ये पांच रुपए आपने मंगाए क्या क्या के लिए हैं? तो सरकार ये ब्रेकअप है to share capital credit एक लाख तीस हजार इंटू तीन, three lakh ninety thousand. To security premium reserve account credit एक लाख तीस हजार इंटू दो, यस दो लाख साठ हजार। और नरेशन क्या हो जाएगी, नहीं बताना, हट नहीं बताना, अच्छा ठीक है। Being allotment call made on number of shares कितने, एक लाख तीस हजार शेयर। अब एक बात बताओ, पैसे तो मंगाए हैं छह लाख पचास हजार, लेकिन साहब उन लोगों के क्लास बी और क्लास सी के ऑलरेडी आपके पास चार लाख रुपए रखे हैं, तो क्या वो फिर से देंगे? बापड़े पागल थोड़ी है वो कोई। तो वो क्या बोलेंगे, एडजस्ट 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 कर लो, और बाकी लोगों के पैसे आप उनसे ले लो। जैसे वो जो क्लास ए था बीस हजार शेयर का होल्डर, उसका पूरा पैसा वहीं पे खत्म हो गया था, कोई सरप्लस नहीं था, तो वो बिल्कुल भाई बिल्कुल एकदम हिसाब से बीस हजार शेयर पर पांच रुपए से एक लाख रुपए देगा, वो देगा। फिर जो क्लास बी था उसके पचास हजार शेयर पर पांच रुपए से ढाई लाख रुपए आने थे, लेकिन चूंकि उनके एक लाख रुपए पहले से जमा थे तो डेढ़ लाख रुपए भेजेंगे। और सर क्यों पका रहे हो, मतलब रीजन क्या है? क्या मैडम से पिट पिटा के आए हो जो हमें पका रहे हो? सिंपल बोलो ना कि भैया कितनी कॉल है, साढ़े छह लाख, कितना एडवांस जमा है, चार लाख, बात खत्म, ढाई लाख रुपए आएगा, क्योंकि कोई भी अरियर में नहीं है। अगर अरियर में होता तो सोचते। चलो सरकार, अब वो क्या है, ज्यादा पकाने की आदत हो गई है। आप लोग ही तो सुनते हो प्रेम से, बीवी तो सुनती नहीं है, वो तो भगा देती है तो तो मैंने कहा आप ही सुन लो। चलो तो entry, bank account debit to share allotment call account credit, और अमाउंट आया ढाई लाख। अब जरा ध्यान से देखो, शेयर अलॉटमेंट कॉल डेबिट हुआ साढ़े छह, और ये डेबिट बाद में हुआ, उससे पहले ही वो क्रेडिट हो चुका है चार लाख, और अब यहां पे क्रेडिट हो गया और ढाई लाख, तो कुल मिला के साढ़े छह लाख डेबिट और साढ़े छह लाख ही क्रेडिट। ये हो गया सरकार आपका अलॉटमेंट कॉल रिसीव्ड। अब last set of two entries और हमारा क्वेश्चन समाप्त। तो मालिक अब हम मंगाते हैं फर्स्ट कॉल, और फर्स्ट कॉल हम सबसे मंगाएंगे क्योंकि हमने अलॉटमेंट के बाद जिसका भी सरप्लस था उसे वापस कर दिया, और जिसका सरप्लस नहीं था उससे तो हमें पैसा मंगाना ही मंगाना है। तो अब मालिक लास्ट एंट्री, और लास्ट एंट्री होगी शेयर फाइनल कॉल या फर्स्ट कॉल, चलेगा दो जो लिखना है वो लिख दो, account debit to equity share capital account credit. क्या फर्स्ट कॉल के अंदर कोई प्रीमियम है? नक्को नक्को ना बाबा रे, वो तो सिर्फ अलॉटमेंट में था, तो छड्डो। एक लाख तीस हजार इंटू पांच, साढ़े छह लाख, और ये पैसा सब देंगे, सब देंगे क्योंकि अब किसी का भी सरप्लस नहीं है, जिसका था उसको रिफंड हो चुका है। तो being final call made on one thirty thousand shares on जो भी तारीख हो, और अब पैसा प्राप्त करो। हमारे क्वेश्चन में कहीं नहीं लिखा कि हमारे कोई ढीठ आदमी आ गया, कोई मक्कार आ गया जिसने पैसे खा लिए, सबने पैसे दिए, तो सबने पैसे दिए, तो bank account debit to share Final call account credit और अमाउंट कितना, वही एक लाख तीस हजार इंटू पाँच, साढ़े छह लाख। तो मालिक ये हो गई आपकी एंट्रीज, ये हो गई आपकी entries being amount received on against final call, being amount received against final call, और ये क्वेश्चन हो गया आपका। अब मालूम है सबसे अच्छी बात, सबसे बेहतरीन बात वो ये है कि मैंने आपको ऐसे दिखाया था, अब जरा यहां से दिखा देता हूं। हाँ जरा देखो तो सही क्या लिखा है। यस बॉस, मई 18 का क्वेश्चन था, एग्जाम का क्वेश्चन था आपके ये, और 10 मार्क्स के लिए पूछा गया था। क्या बात कर रहे हो सर, इतना इजी आता है एग्जाम में? हाँ बाबा हाँ, इतना इजी आता है, लेकिन कभी-कभी, हमेशा नहीं। फोर फीचर तो आई नहीं इसमें। हाँ सर, और रीइश्यू भी नहीं आया। हाँ तो क्या कभी नहीं आता? नहीं, वो भी आता है, लेकिन ऐसा भी आ सकता है, ये भी पक्का है। चलो तो अब हम अगले वीडियो में हमारे तीन क्वेश्चंस देखने वाले हैं जो एग्जाम में पूछे गए थे, नवंबर 18, मई 19 और नवंबर 19। और उससे पहले थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे फोर फीचर का। चलिए यहां पे इस वीडियो को रोकते हैं और अगले वीडियो में finally full and final settlement करेंगे इस चैप्टर का। तो bye bye, take care, love you.